रूस-युक्रین जन्ग से जोड़ी एक और बड़ी खबर आ रहे है स्टमी, मीज्ञ ने दावा किया कि रूस की मदद करने के लिए क्राइमिया में इरान के सैनिक पहुँच गए इसके साथी दावा ये किया जा रहा है कि एरान के सैनिक रूस के सैनिक को ड्रोन हमले की ट्रेनिंग दे रहे हैं दावा तो यहां तक किया गया कि एरान के शायद 136 और मोहईजर 6 ड्रोन से रूस एरान की मदद से कीव पर फयानक हमले कर रहा है इरान शुरू से ही रूस की जमकर मदद कर रहा है इरान के आत्मगाती ड्रोन से सबसे जबन रुकसान यूकरेन के एर डिफेंस सिस्टम को हुआ है लेकिन अब जिस तरह से इरान के सैनेक रूस पहुँचकर मदद कर रहे हैं उससे अमेरिका और यूक्रेन बुरी तरह से बौकला रहे हैं क्या इन दावों पर यखीन किया जा सकता है कि रूस के क्रेम्बलिन पर हुए ड्रोन अट्रैक का बतला रूस इरान के ड्रोन और मिसाइलों से ले रहा है क्रेम्बलिन पर हमले के बाद सेवकिया यूक्रेन को मिला अमेरिका का पैटरियेट मिसाइल सिस्टम इरान की घातक मिसाइलों का मुकाबला नहीं कर पा रहा है आखिर ऐसी क्या वज़ा है कि योक्रेन, अमेरिका और नाटो इरानी मिसाइलों के हमलों को छेपा रहे हैं क्या वाकई में इरानी मिसाइलों से रूस ने अमेरिका और पश्चिमी देशों के मिसाइल सिस्टमों को तपाख करके रख दिया है डेफन्स एक्सपोर्ट्स अग्य दावे क्यों कर रहे हैं कि एरान के ड्रोन हमले काम्याब होने के बाद से एरान ने रूस को हजारों मिसाइले हमला करने के लिए दे दी हैं दावा तो यहां तक किया गया है कि एरान ने रूस को अपनी फत्य वन वन सीरो और सोलफा घर मिसाइल देती है जिसने योक्रेन और नाटो के डेफन्स सिस्टम को भारी नुकसान पहुचाया है इस वक्त जंग के हालात एतने बत्तर हो चुके हैं कि जैलन्सकी ने इरानी हत्यारों की मारक शम्ता के बाद नाटो और अमेरिका पर भड़कते हुए साफ कह दिया है कि अगर अमेरिका खातक मिसाइले और F-16 लड़ाकों विमान योक्रेन को नहीं देगा तो फिर योक्रेन को मजबूरन जंग में आत्मगाती कदम उठाने पर सकते हैं जो योक्रेन के लिए विनाश भी साबित हो सकता है पुतिन के दाफ्तर क्रेम्लिन पर हुए ड्रोन अटाक के बाद से पूरी दोनिया तीसरे विश्युद के मोहाने पर पहुँच चुकी है पुतिन का गुसा जेलन्सकी और योक्रेन पर ज्वाला मुखी की तरह दहक रहा है ड्रोन हमले के बाद से रूस ने पूर्वी योक्रेन के बख्मोल डॉन बास, डॉनस, खेरसॉल, खारकिम, जपरेलसिया और लोहांस ओबलास्ट में जबरदस्थ हमले किये हैं भले ही योक्रेन और अमेरिका दावा करें कि उन्होंने पिछले 5 महीने में रूस के 20,000 सैनिकों को मार डाला है और 80,000 से ज़ादा रूसी सैनिकों को खायल कर दिया है लेकिन हकीकत में रूस ने योक्रेन के पूरवी इलाके के 1,500,000 वर किलोमेटर इलाके को पूरी तरह से रॉन डाला है भले ही योक्रेन और नाटो दावा करें कि 14 महीने की ज़ंग में रूस के 1,90,000 से ज़ादा सैनिक पारे गए हैं और करीब 3800 रूसी टैंक योक्रेन के हमले में तबाह हो चुके हैं लेकिन जमीन पर योक्रेन का पूरा एर डिफेंस सिस्टम और 45 फीसद तोखाना अब तक रूस तबाह कर चुका है जानकारों का दावा है कि रूस ने अपने हथियारों के साथ इरानी हथियारों पर सबसे ज्यादा भरूसा किया है राश्रपती पतन और इरान के राश्रपती इवराहिम रईसी ने महीनों पहले ही तै कर लिया था कि एक बार योक्रेन को हराने के बाद अमेरिका, नैटो और यूरोपिय देशों से हिसाब किताब पूरा किया जाएगी शायद यही वजह है कि इरान आख मूंद कर अपने देश को दाओं पर लगा चुका है इस वक्त इरानी बंकर में रखे घातक मिसाईले, पंप और प्रून लगातार रूस पहुच रहे हैं इरानी जनरल खुद चुन-चुन कर अपने मिसाईले रूस को दे रहे हैं पहली नजर में इरान के हथियार बंकर किसी फिल्मी मूवी का नजारा लगते लेकिन हकीकत में ये कोई जीनी सेना की तरह प्रूपेगंडा फिल्म नहीं है बलकि हकीकत में इरान के ये घातक हथियार बंकर में परे पड़े है जो इस वक्त योक्रेन जंग में रूस की सबसे बड़ी ताकत बन चुके है योक्रेन, अमेरिका और नैचो के लिए इरानी मेसाईले काल बन चुकी है अब वार जोन से जो खबरें आ रही है उसके हिसाब से इरान, रूस को सबरदस्थ हमला करने के लिए बेहत घातक मेसाईले देने जा रहा है जबकि एरान की कुछ मेसाईलों से रूस ने हमले भी शुरू कर दिये है दावा तो यहां तक किया गया है कि रूस ने इरानी हथियारों से योक्रेन का दुओड़ा निकाल कर रख दिया है क्रेम्लिन पर दो, सिर्फ दो डूर्ण से हमला हुआ था रूस ने तो यॉकरेन के नौ शेहरों पर इरानी ड्रोन और मिसाइलों से भायानक हम ले करके यॉकरेन के नौ शेहरों को कबरिस्तान बना दिया है। ज़रा देखिए, कैसे? रूस क्रेमलिन ड्रोन अटैक का बतला इरान की घातक आत्मगाती मिसाइलों से ले रहा है इरान के फत्य वन बन जीरो और जॉलफागर मिसाइल योग्रेन पर भारी थावित हो रही है जानकारों के मुदाबिक योगरेन के पास अमेरिका का पैक्चुएट मिसाइल सिस्टम इरानी मिसाइलों के निशाने परा चुका है इस से पहले अमेरिका और नैटो की सभी एयर डिफ़ेन्स सेस्टम इराणी ड्रोन, रूसी ड्रोन और इराणी मिसाइलों के हमले में तबाह हो चुके हैं दावा किया गया है कि इरानी और रूसी मिसाइलों के हमले में ये उक्रेन की 45 फीसद आर्टिल्री यानि तोब खाना तबाह हो चुका है। इसके अलाबा इरानी सेहना ने कादर कुरूज मिसाइल रूस को देने के लिए तैयार कर ली है। कादर मिसाइल मध्यमदूरी के एंटिशिप मिसाइल है। वहीं इरान रूस को हवा से जमीन पर मार करने वाले लेजर गाइड़ेट सत्तार मिसाइल भी दे रहा है। इरान रूस को अपनी फ्वकॉर 90 मिसाइल देने जा रहा है, जो योकरेन और नैटो के लिए साक्षाग मौन बन जाएगी। भले ही योकरेन, अमेरिका और नैटो को लगे मौस्को ढून से घबरा गया है, लेकिन हकीकत में रूस किसी भी कीमत पर जंगारने को तयार नहीं है। जबकि इरान ने योकरेन की जमीन पर अमेरिका और नैटो से बदला लेने के लिए पूरी ताकत जोग दी है। इरान के रिवलुशनी गार्ट एरो स्पेस फूर्स के हैट अमीर अली हाजी जादे चोन चोन कर रूस को इरानी हत्यार देने में जुटे हैं, वहीं दूसरी तरफ नैटो और अमेरिका के होश उड़े हो हैं। हालात ये हो गए हैं कि योगरेन को रूस के खिलाफ जो काउंटर अटाक मार्च 2023 के आखरी हफ्टे में करने थे। वो हमले योगरेन अब तक रूस पर नहीं कर पा रहा है। सिर्फ बख्मूत में एक दो हमले कर पाया है जो पूरी दरसे प्रेल हो गए हैं। इरान के राशपत इबराहीम रईसी ने अमेरिका कॉप सीधी दमकी वीदे में शुरू कर दी दस्ट फ़ानाई वीवोहाई मुसलन मा वे गर्मी नी फशारत। हर दस्टी के अमरोज दर मन्तगे मेखाहत अमनियत रा बराए मन्तगे हिप्स मेकुरत। रूस में 36 घंटे में जिस तरह से ड्रोन अटाक का बदला लेना शुरू किया है। उस से योकरेन के गोश बढ़ गए हैं। हना कि टॉनबास, डॉनेस और क्राइमिया में योकरेन बाजी पलटने के लिए काउंटर अटाक की तैयारी कर रहा है। लेकिन दिपकत ये है कि नाटो और अमेरिका की घातक हथियार बहुत देर से योकरेन पहुँच रहे हैं। जबकि रूस के पास इरान की वज़़े से हथियारों की कमी नहीं है। इरान दो से तीन महीने पहले ही तोब और टैंक के लिए रूस को तीन लाख गोले और दस करोर गोलियां दे चुका है। वहीं योकरेन को जो हथियार नाटो, अमेरिका और यहां तक की पाकिस्तान से मिले हैं, वो एक एक करके रूस तबाह करता जा रहा है। इरान ने तो कसम खा लिए कि या तो रूस जीतेगा या फिर रूस और इरान दोनों तबाह होंगे। इसलिए इरान हथियार सप्लाई करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा है। पहले आप ये देख लीजे कि नैटो के 31 देश, पश्चिम के 50 देश और पाकिस्तान जैसे बरबाग देशों से जो हथियार योकरेन को मिले हैं, उनका हाल रूस ने जंग के मैदान में क्या किया है। ज़रा देखिए। सबसे पहले ये जान लीजे कि जिस बाजे गाजे के साथ अमेरिका का हिमार्स रॉकेट सिस्टम योकरेन भीजा गया था, उस हिमार्स रॉकेट को रूस ने बुरी तरह से तबाह कर डाला है। और सुल्फागर बहुत बड़ा खत्रा बन चुकी है। योकरेन को पाकिस्तान से रॉकेट, टैंक और तोप के गोले मिले थे। जो जंग में बुरी तरह से फ्लॉप साबित हुए है। और रॉकेट योकरेन के सैनिकों का काल बन चुके है। झाला हुए है। झाला हुए है। झाला हुए है।